नमस्कार। गांव में बसे मेरे भाइयों और बहनों, हर्ष और उल्लास का विषय है कि आप सब SVAMITVA योजना के बारे में जान रहे हैं, उसका लाभ उठा रहे हैं। 24 अप्रैल 2020 को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के अवसर पर हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने SVAMITVA योजना की शुरुआत की, तो जैसे बरसों का एक सपना पूरा हो गया। इस योजना के तहत ग्रामीणों को उनके ई संपत्ति कार्ड दिए जा रहे हैं। इस योजना ने ग्रामीणों के अधिकार का रिकॉर्ड देकर SVAMITVA पर सवाल खड़े करने वाली हर मुश्किल का समाधान कर दिया है। इस योजना को सर्वे ऑफ इंडिया ने बड़ा बल देकर ड्रोन टेक्नोलॉजी से 5 सेंटीमीटर तक के सटीक चित्र डाटा के तौर पर इकट्ठा कर कर राज्य सरकार और केंद्र शासित प्रदेशों में बसी आबादी के बड़े मानचित्रों को इस स्कीम का हिस्सा बनाकर संपत्ति का दस्तावेज और पंचायतों को नक्शा आधुनिक तकनीक के माध्यम से तैयार हो रहा है, जिस वजह से शोषण रुका है। सरकार ने SVAMITVA योजना को दो चरणों में शुरू किया है। पहला चरण अप्रैल 2020 से मार्च 2021 तक का था, जिसमें 9 राज्यों हरियाणा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, राजस्थान, आंध्र प्रदेश के गांवों में पायलट स्कीम शुरू की गई। इनमें से 4 राज्यों जैसे राजस्थान, पंजाब, हरियाणा और मध्य प्रदेश में 210 कॉर्स यानी कंटिन्यूअस ऑपरेटिंग रेफरेंस स्टेशन लगाए गए। दूसरा चरण अप्रैल 2021 से मार्च 2025 तक तय किया गया है, जिसमें देश के सभी राज्यों के सभी गांवों तक पहुंचाने का लक्ष्य है और देश भर में सैकड़ों कॉर्स यानी कंटिन्यूअस ऑपरेटिंग रेफरेंस स्टेशन लगाए जाने हैं। सरकार का इस योजना को लाने के पीछे एक उद्देश्य ये भी था कि स्टेट एजेंसी को ग्रामीण इलाकों में कृषि और व्यावसायिक ज़मीन पर टैक्स की गणना करने में किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। सरकारी संस्थाओं को ग्रामीण आबादी वाली ज़मीनों का सही और सटीक मानचित्र उपलब्ध हो सके और पंचायतों के विकास का कार्यक्रम इन सुविधाओं के माध्यम से तैयार किया जा सके। कम समय में ही इस योजना के सकारात्मक परिणाम सामने आ रहे हैं। ग्रामीण अपनी संपत्ति का कार्ड दिखाकर बैंक से कर्ज ले सकते हैं। कर्ज लेने की प्रक्रिया को भी आसान बनाया जा रहा है ताकि ग्रामीण अपने विकास को नई गति दे सके। इस योजना के माध्यम से उनके जीवन में बड़े बदलाव आ रहे हैं। अदालतों में भी ग्रामीण जमीन विवाद के मामले में कमी आई है और गांव में बसे अगर किसी के चार भाई है तो चार भाई के ज़मीन का बंटवारा आपस में बैठ के होता है, लेकिन उसकी बाउंड्री फिक्स नहीं होती है। जब कोई स्ट्रक्चर है चार भाइयों में से कोई बनाने जाता है तो उनमें वाद विवाद पैदा होता है। और ये SVAMITVA योजना के माध्यम से उनका अगर प्रॉपर्टी कार्ड बनता है तो हर एक को मालूम होगा कि उसकी बाउंड्री कहाँ तक है। हमें विश्वास है कि 2025 तक SVAMITVA योजना पूरे देश में ग्रामीणों के विकास की नई कहानी लिखेगी, मजबूत ग्रामीण भारत के हमारे संकल्प को सिद्धि तक पहुंचाएगी। SVAMITVA योजना ये जन जन में इतनी पॉपुलर हो रही है, अभी फ़िलहाल इसका दायरा गांवों तक सीमित है, लेकिन मैं जब किसी राज्यों में जाता हूँ, टूर पे जाता हूँ, तो वहाँ जो नई नगर पंचायत बनी है या फिर महापालिका है, नगर पालिका है, जिनकी आबादी कम थी तो उसको कई गांव जोड़े गए और नगर पालिका की महापालिका कर दी। वो जो गांव वहाँ पे जुड़े हुए हैं, वो गांव के लोग मुझे मिलके वो मुझे रिक्वेस्ट करते हैं कि हम भी गांव से ही आए हैं, अभी भले हम लोग महापालिका नगर पंचायत में हैं, लेकिन हमारे गांवों का भी मापन हुआ नहीं है। अगर SVAMITVA योजना में हमारा भी समावेश होता है तो हमें भी प्रॉपर्टी कार्ड मिलेगी और हमें शहर में रहने के बावजूद ये सुविधा हमें जो नहीं मिल रही है वो सुविधा हमको मिलेगी। हमारा पंचायत राज मंत्रालय देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, हमारे मंत्री Giriraj Singh जी के नेतृत्व में ये SVAMITVA योजना को जन-जन तक पहुंचा के इसको एक आंदोलन के रूप में लोगों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। जय हिंद, जय SVAMITVA.